प्रतीद होता है, रामण की बातों से माता सिता व्याकुल हो उठी है उपना राजपाट और ठाग्य गवाकर वन वन भटकता है फर्टी पर सोता है शित में तो शक्का हो रही है कि वो कहें जीवित भी है कि नहीं प्रतीद के सको भूलो उठीज भी है नहीं नहीं एप्रभू स्वानम्रेक के त्रिश्नादी भायंकर हो सकती है इसकी कलपना थक नहीं की थी मैंने एक निरे पशुकी माया में आकर दूसरे हिंसक पशुक के माया जाल में पस गई मैं इस म्रेक त्रिश्ना का ही परिणाम है ये जो बार बार मुझे अपने पती का अपमान सैना पर रहा है तुमारी बना इसी में है कि भोल जाओ उस बेक्शुक पती को रगार कर लो महराज रावण को रावण ही ने वो तुछ राक्ष सी अभी मेरे स्वामी के प्रती अपमान जनक भाषा का प्रयोग कर रही है जो स्वामी का नाम लेने योग के भी नहीं है रगुकुल की प्रतिश्टा को दूल दूसरित कर दिया है मैंने उस दिन उनकी बात नामान कर उनका अपमान क्या किया आज औरों के मुख से उनके प्रती अपमान जनक बात देश्टनी पर रही है मुझे समस्त्र कुकुल अपमानित हो रहा है अज मेरे खारण कदाचित इसलिए अब तक वो मुझे लेने नहीं आए उनकी बात नामानने का इतर्ण है यह सास्त्रो राक्षसों का वद्ध करने वाली महायोस था एरे स्वामी रावन का अंद करने अब तब क्यों नहीं आए क्या उन्हें ग्यात नहीं कि मैं लंका में हूँ मैं चाहे तू तीनों लोकों में ढून कर शीक रही मुझ तक बहुच सकते हैं फिर इतना विलंब क्यों क्या उन्होंने वहरा के अपना लिया या मेरे वियोग में शत्रिय धर्म त्याद कर सन्या से बन गए वे याकि ऐसा तो नहीं कि माय वी रावन ने चल से मेरे स्वामी की प्राण हन लियो कुछ तो हुआ है जो दस मावेधी दोने तक भी वे मुझे मुक्त कराने यहां नहीं आए ऐसी स्थिती में मैं स्वायम में जीवित हैकर क्या करेंगी मैं जीवित नहीं रोगी राव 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 स्वी राव माता सीता को ऐसा करने से रोपना होगा माता को आशवस्त करना ही होगा किंतु किंतु किन तो कैसे कोई कोई तो युक्ति निकालनी ही होगी जिससे माता भैभीद भी ना हो और उन्हें मेरी बात पर विश्वास भी आ जाए अब तो मात्र एक ही विकलप है मेरे पास ही राम ही राम के बिना मेरे जेवन का कोई अर्थ ने अब तो यमलोख ही मेरे लिए एक मात्र स्थान बचाए जहां मैं इस वाता पहुँच सकती हूँ नहीं माता सेता ऐसा नहीं कर सकती है कर दो यहां अर्थ दो फो फोड़िए जञेश्री राम है कि अजेश्री राम राम श्री राम श्री राम जए जए राम राम श्री राम श्री राम जै जै राम रग कुल में दशरत आंगन में चंद्र मुखी श्री राम थे जन में हर्शत उल्ला सित थी दिशाएं रीप अवध प्रज्वल घर घर में राम श्री राम श्री राम जै जै राम राम, श्री राम, श्री राम, मुझे जे राम स्वामी के नाम की द्वानी, यह लंका में, यह कोई माया है, यह मेरा दिवास वापन, यह मेरा प्राव, कुछ तो अच्छा होने का अभास हो रहे है मुझे शिव धनुष की प्रत्यंचा चड़ाई, जीता स्वयंबर जान की पाई, वित्र वचन हे तुचे लेवन को, राण जाए पर वचन न जाए राम, श्री राम, श्री राम, जे जे राम यह मधूर स्वार लेहरी कहां से आ रही है, कोई मधूर स्वार में मनोहर स्वार गीत का रहा हो जैसे पहाती पवित्र और मन को शांत करने वाली जोनी है यह ऐसा प्रतीत होता है, जैसे कोई मधूर स्वार में लूरी का रहा हो यग्य में करते असूर अनिष्ठा, राम विनाश किये सब भ्रष्टा, पंच वटी बसे वध कर डाले, खर दुशन और ताट का दुष्टा राम, श्री राम, श्री राम, जै जै राम शोक राम को विधी ने लेखी, रावण ने हरली बैदे ही, किश्किन्धा सुगरीव मिले तब, राम की ये वधवाली अधर्मी राम, श्री राम, श्री राम, जै जै राम राम, श्री राम, श्री राम, जै जै राम राम दूत बन कर इकवानर, लंका पहुचा लांग के सादर चहुँ दिशामा जान की खोजी दर्स दिये माताब जाकर राम, श्री राम, श्री राम जे जे राम प्रणाम माता, देखा स्वामी, कैसा अलोकिक, अद्भुत और पवित्रता से भरपूर जड़ है ये, आद्वेश्वरी, राम दूस हनुमान की योद, देवी सीता का प्रथम बार देखना, हनुमान का भी, अपनी शद्धे माता सीता का ये प्रथम दर्शन, इन दोनों के दर्शनों का ये प्रथम शन, श्री राम की कथा में, सिध्धी सर्ग के रूप में जग प्रसिद होगा, जो मनुष्य इस दर्शे का मन में भी अबलोकन करेगा, या इसके बारे में पढ़ेगा या सुनेगा उस पर श्री राम, देवी सीता और रामदूथ हनुमान, तीनों की अपार कृपा होगी, उन्हें सिध्धी एवं बुद्धी की प्राप्ति होगी, यह सत्या है या स्वापना, वो गीत वाला वानर, साक्षात मेरे समक्ष है, यह मेरे मन की कलपना नहीं, सत्या ही है, प्रभू श्री राम के नाम मात्र से माता का मुखडा प्रफुलित हो उठा है, जैसे घने मेक छड़ जाने से सुर्यदेव चमक उठते हैं, विरग के अंदकार में आशा का सुर्या आलोकित करने वाले ये वानर, स्रिष्ट जो भी हो, हे प्रभू ब्रिहस्पती, मेरी प्रार्थना है, के इनका कथन सर्वता सत्या हो, अब बस, माता मेरे कथन पर विश्वास करके, मेरी बात सत्यमाल ले, जिससे मैं माता को प्रभू श्री राम का संदेश दे कर, इनके संतब्त हिरुदय को सांत्वना प्रदान कर सकूँ, इनका दुख दूर हो जाए, कौन हो तुम, मेरे समक्षाओ और अपना परीचे दो, स्मरन रहे, यदि मेरे साथ कोई माया या चल करने का प्रयास भी किया, तो तुम्हारे लिए अहितकर होगा, प्रणाम माता, भक्त कभी अपने आराध्य से चल नहीं कर सकते माता, माता, आप जिन प्रभू श्री राम की प्रान है, मैं उन्श्री राम का एक तुछ साथ दूध हूँ, जिसे स्वयम प्रभू श्री राम ने आपको ढूणने के लिए भेजा है, बस, बंद करो अपना ये चल, पहले स्वान अम्रेक बनकर मुझे मोहित किया, फिर सन्यासी बनकर मेरा हरण किया, अब एक कपी का वेश बनाकर मुझे चलने आए हूँ, नहीं माता नहीं, मैं तुम्हें भली भाती पहचान गई हूँ मायवी, वेश बदलने में तुम पोण तया निपोण हो, रावण, अब तुम्हारी कोई भी माया मुझे नहीं चल पाएगी, माता, प्रभूश्री राम के भक्त को उनके शत्रू उस दोश्र रावण के नाम से संबोधित मत करिये, मेरी पाथ का विश्वास केजिए माता, मैं कोई अन्य नहीं, प्रभूश्री राम का संदेश वाहक हूँ, प्रभूश्री राम का दूद हूँ मैं माता, प्रभू का कैसा अधम सेवक हूँ मैं, माता सीता का विश्वास भी नहीं पासेका, दोश्ट रावण समझ कर उन्होंने मुझसे अपना मुख फेर लिया, कैसी तु विधा है, मेरा रिदय कहता है, ये वानर अविश्य राम दूद है, मेरे स्वामी ने इसे मेरे पास भेजा है, परंतु मन कहता है, कि ये भी उस दुष्ट चद्मी रावण का कोई चल है, किस पर विश्वास करो? माता, विश्वास कीजिए मेरा, मैं सत्य कहता हूँ, मैं राम दूद ही हूँ, मैं वानर हनुमान प्रभूश्री राम का अनन्य भक्त हूँ, और उनके आदेश पर, मैं आपको यहाँ ढूडने प्रस्तुत हुआ हूँ, माता, एक वानर प्रभूश्री राम का दूद, ये कैसे संभवे? माता, मैं आपको विस्तार से बताता हूँ, जब आपको ढूडते हुए, वलकल वस्त्रधारी, नरसिमों के समान, पराक्रमी, दो शूर्वीर धनुर्धारी, प्रभूश्री राम और उनके अनुज भ्राता लक्ष्मण ने, रिश्य मुख परवत की सीमा में प्रवेश किया, तो उन्हें अपने भ्राता, वाली के सहयोगी जानकर, वानर राज सुग्रीव अपने जीवन को लेकर भया क्रांतु हुए, तब उनके निकट जाकर, मुझे उन वनवासी राज पुर्शों की दिव्यता और महानता का बोध हुआ, तुम्हारे दिव्य कर्ण कुंडल और कंधार, तुम्हारी पहचान है हनुआन, और मैं उन्हें अपने कांधे पर बैठा कर, महराज सुग्रीव के समीप ले गया। उसी दिवस्त, प्रभुश्री राम और महराज सुग्रीव के मध्य, एक अक्षुन्न मैत्री स्थापित हुई, दोनों ही अपनी भार्या के व्योग से त्रस्त थे, और उन्होंने एक दूसरे की सहायता करने का प्रण लिया। तत्पस्चार प्रभुश्री राम ने महराज सुग्रीव के अग्रज बाली का वदकर अपना वचन में भाया। तो महराज सुग्रीव ने आपका समाचार प्राप्त करने, दसों दिशाओं में अनेक योग्यवानर योधाओं को भेजा। मैं उन्ही में से एक हूँ माता, और ये मेरा सौभाग्य है कि मुझे आपके दर्शन प्राप्त हुए। हे माता, अब तो आपको विश्वास हो गया होगा माता, कि मैं प्रभु श्री राम का ही दूद हूँ। हे कभीवर, यदि आप सत्या कहते हैं और आप मेरे प्रभु श्री राम के दूद बनकर या उपस्तित हुए हैं, तो आपका मंगल हो। परन्तो मेरा मन अभी भी अनिक शंकाउं से बिचलित हैं। उनका निवारन करने हे दूद, आप मेरे प्रभु श्री राम की महिमा का विस्तार से वर्णन कीजिए। क्योंकि यदि आप राम दूद हैं, तो आपको मेरे स्वामी श्री राम के सामी प्यका सुखला प्राफ्त हुआ होगा। हाँ मा, हाँ हुआ है मा। और आप उनके सभी उत्तम गुणों से भली भाती परिचित हुए होगे। माता, आपके इन वचनों का श्रवन हनुमान के लिए अत्यंत सुख कर है अपने आराध्य। प्रभू श्री राम का गुणगान करना तो मेरा परंसो भाग्य है। प्रभू श्री राम का स्मरण और उनका नाम लेने के लिए तो ये भक्त सदैवातुर है। सुनिए माता, सूर्य के समान तेजस्वी हैं वो और चंद्रमा के समान संपूर्ण जगत को शितलता प्रदान करने वाले भी हैं। ऐसे हैं मेरे प्रभू श्री राम। आ, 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 आ… राम चंद्र ज्यानवान नम्र भाशी शीलवान चंद्र जैसे मुख पे सूर्य के समान धूप है। शंख जैसी है ग्रिवा भव्य लंब है भुजा काम देव से मनोहरी प्रभू का रूप है। भू के रक्षा शीलवो विनेह सेहन शीलवो ब्रिहस्पति के तूल्य रघू वीर ज्यानवान है। भात के क्रिपाल वो शत्रों के काल वो धर्म राज के समान राम न्यायवान है। राम मी दिवान है वो सर्वशति मान है कैसे मैं विशेशता सुनाओं प्रभू राम की। मन में लाख भाव है शब्तों का भाव है। मेरे ही अमे रचे बसे है राम ही राम है। मेरे ही अमे रचे बसे है राम ही राम है। माता मैंने अपने सामर्थ के अनुसार प्रभू श्री राम के वर्नातिक गुणों का बखान किया। अपने प्रत्यक कथन से आपको अपना विश्वास दिलाने का यथा संभो प्रयास भी किया। परंतु मुझे ग्यात है। शंका की चाया जो आपके हिर्दय पर चाई है उसे हटाना कठिन है। परंतु माता जब प्रभू श्री राम ने मुझे आपको ढूर्णने भेजा था तब भी मुझे इस कठिनाई का अनुमान था। इसलिए प्रभू श्री राम ने मुझे एक ऐसी असाधारण, अमुल्य और विशिष्ट निधी देकर भेजा है जो आपको भी प्रिय है। और जिसे देखकर आप मुझे पर अवश्य विश्वास करेंगी। जय श्री राम। जय श्री राम। ये टे के मता मेरे प्रभू, मेरे स्वावी, श्री राम के मुझे का। यदि आप सच्चे मन से सार्थक प्रयास करेंगे, तभी आप किसी का भरोसा जीच सकते हैं। ये श्री राम। ये श्री राम। ये श्री राम। ये श्री राम। ये श्री राम।